हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में। बात करेंगे Reliance इंडस्ट्रीज के बारे में कि आज इसमें क्या हुआ और आने वाले ट्रेडिंग सेशन में ये कौन-कौन से लेवल पे आपको ट्रेड होता हुआ दिख सकता है। साथ ही में अगर आपके पास पोजीशन है तो उसको होल्ड करें, उसको सेल करें या फिर फ्रेश पोजीशन कौन से लेवल पे बनाए, ये सारी चीज़ें हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आज की बात करें तो बहुत ही अच्छे लेवल पे ये क्लोज हुआ है। मैं ये कहना चाहूँगा एक्सपायरी का डे था तो इतना बड़ा मोमेंटम हम Reliance से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ये मोमेंटम कर जाता तो सारे जो निफ्टी के जो जो निफ्टी का लेवल है वो बढ़ जाता और सारे जो बड़े ऑपरेटर्स हैं उनका जो चकनाचूर हो जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली एक्सपायरी के दिन ज़्यादा कोई भी मोमेंटम नहीं होता। हम जानते हैं एक्सपायरी में मोस्टली डेली ऐसी कैंडल बनती है, बीच में फंसी रहती है, क्योंकि जो बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं वो अल्टीमेटली उस दिन प्रीमियम खाने का ही काम करते हैं, ऑप्शन सेलर जो होते हैं वो। तो सिंपल, लेकिन आज अगर हम देखें तो वो 1981 तक का उसने हाई लगाया था, यानी कि जहाँ से वो रेजिस्टेंस फेस करता है वहाँ से उसने हाई लगाया, लेकिन अल्टीमेटली वो क्लोजिंग हुआ है अल्टीमेटली उसके दूसरे जो रेजिस्टेंस है उसके नज़दीक, यानी कि यहाँ पे एक पैटर्न भी बना हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगा। और वहाँ पे ऐसा बन रहा है कि ये रीटेस्ट करने के लिए आया है। और अगर कल के दिन जब गैप अप ओपन या फिर टच करके 1900 गैप अप ओपन आपको करना क्या है, अगर 1960 के ऊपर ओपन होता है फिर नीचे आकर अगर 1960 को टच करता है फिर ऊपर जाता है, डेफिनेटली आपको वहाँ पे बाइंग इनिशिएट करना है। उसको मैं आपको चार्ट में भी दिखाऊंगा। और आज का लो देखे तो वो था उन्नीस सौ अट्ठावन रुपये, यानी कि एक चीज़ देखिए एक रेंज में ये काम कर रहा था और बहुत ही पॉजिटिव ये रेंज है, क्योंकि हम पहले से जानते थे वो बहुत ही दिनों से नेगेटिव चल रहा है, साइडवेज चल रहा है। आज कुछ मोमेंटम आपको इसमें देखने को मिला। अगर चार्ट की ओर देखेंगे यहाँ पे तो जहाँ पे वो रेजिस्टेंस फेस करता है बिल्कुल वहाँ से आज भी उसने रेजिस्टेंस फेस किया, लेकिन यहाँ पे जो 1960 की लाइन है उसको क्रॉस नहीं किया है, उसको टच करके यहाँ पे देखिए उसने थोड़ा सा यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया है, नीचे की ओर सपोर्ट लिया है। देखिए यहाँ पे थोड़ी सी आपको विक देखने को मिल रही है। 1960 के ऊपर ही ओपन हुआ था और वहाँ पे उसने फिर से यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ दिखा। यहाँ पे हम उसको रीटेस्ट भी बोल सकते हैं। तो अगर मंडे को ये गैप अप ओपन होता है या फिर यहाँ पे ओपन होता है, फ्लैट ओपन होता है, लेकिन 1960 को टच करके ऊपर जाता है या फिर 1955 तक, उसके नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर 1955 या फिर 50 के नीचे चला गया तो आप इसको शॉर्ट करके भी 30-40 रुपये निकाल सकते हो। लेकिन पॉजिटिव व्यू रखना चाहिए यहाँ पे हमको, जिस तरह से मोमेंटम दिख रहा है इसमें आखिर के कुछ पंद्रह आते आधे घंटे में एक अच्छी सेलिंग यहाँ पे आपको देखने को मिली थी। अभी आपको करना क्या है, जैसे मैंने बताया, अगर कल के दिन गैप अप ओपन होता है तो नीचे फिर से अगर आता है 1960 की ओर तो बाय इनिशिएट कर सकते हैं, 60 के ऊपर जाना चाहिए, फिर टच करके पाँच छः रुपये ऊपर जाना चाहिए, फिर बाय करना अगर आप चार्ट के अकॉर्डिंग चल रहे हो तो। या फिर गैप अप ओपन होता है ऊपर ही चला जाता है और आज का जो हाई है उन्नीस रुपये उसको क्रॉस कर देता है तब भी आप बाय कर सकते हो। दूसरा पॉइंट ये, और यहाँ पे सेल कब करना चाहिए, अगर ये नीचे गैप डाउन ओपन होता है या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है 1950 के भी नीचे चला जाता है, आप डेफिनेटली सेलिंग के लिए यहाँ पे जा सकते हो। सिंपल फंडा यहाँ पे आपको यहाँ मैं बता रहा हूँ। ये देखिए जो मैं पैटर्न बोल रहा हूँ इसका पैटर्न का आज ब्रेकआउट आया है और ब्रेकआउट करके यहाँ पे कंप्लीट ऐसा लग रहा है कि ये रीटेस्ट करने के लिए आया है, इसलिए बोल रहा हूँ कल फिर से अगर टेस्ट करना है तो यहाँ से आप अपर साइड की ओर मोमेंटम देख सकते हो, पॉइंट नंबर वन। या फिर गैप अप ओपन होकर आज का जो हाई है उन्नीस सौ इक्यासी रुपये उसको क्रॉस कर दे तब भी आप बाय इनिशिएट कर सकते हो। तो अभी किसको क्या करना चाहिए, जिनको नई पोजीशन बनानी है वो तो जैसे मैंने बोला आज का अगर हाई क्रॉस करे कल के दिन तो कर सकते हो, वरना अगर कल थोड़ा गैप ओपन होकर पाँच दस रुपये फिर नीचे टच करके फिर से ऊपर आता है तो आप कर सकते हो जैसे हमने बोला, वरना आप सेल के लिए जा सकते हो उन्नीस सौ पचास के नीचे। जिनके पास पड़ा हुआ है उन्नीस सौ उन्नीस का स्टॉप लॉस लगा के उसको होल्ड करना है। आप लोगों का भी स्टॉप लॉस उन्नीस सौ उन्नीस ही रहेगा, जो लोग पोजिशनली उसको ले रहे हैं उनके लिए। इंट्राडे जैसे आपको बताया गया कि ओपन हुए तो आप डायरेक्ट खरीद सकते हैं उन्नीस सौ इक्यासी का हाई निकालने के बाद। जैसे मैंने बोला उन्नीस सौ अस्सी के ऊपर आप बिग मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो हमने पहले भी आपको बताया था पहले की वीडियो में उन्नीस सौ अस्सी यहाँ पे रजिस्टेंस है, जो रजिस्टेंस इसने फेस भी किया उन्नीस सौ इक्यासी को टच करके नीचे आ गया था। तो चांसेस आर वेरी हाई कि अब ये फिर से ऊपर की ओर स्विंग पॉजिटिव बना दे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाइए। Thank you.